मुफ्थ खोर महमान लड़की को चेड़ता है, मारो इसे, मारो अरे नहीं, नहीं, मैंने नहीं चेड़ा हाँ, हाँ, इसी ने चेड़ा और प्रॉपर चेड़ा नहीं, नहीं, प्रॉपर तो नहीं चेड़ा मर गया, बचाओ, बचाओ असलम की धुलाई क्यूं हो रही है इसको समझने के लिए फ्लैश बैक में चलते है खाने का असल मज़ा तो निबू के साथ है हाँ कह तो तुम ठीक ही रहे हो मैं तो हमेशा ही ठीक कहता हूँ जनाब ये कहकर निबू सालन में डालने लगा अरे अरे ये तो मेरा है तो मैं कौन सा कह रहा हूँ मेरा है और रोटी के टुकडे को सालन के साथ लगा कर खाने लगा शानदार इतना मज़ा आ रहा है तो अपना लेकर खालो ना इतना खाना क्या कबर में लेकर जाओगे तोड़ा सा खा लूँगा तो क्या हो जाएगा वेटर वेटर क्या है बाई ये क्या तरीका है बात करने का ओहो तो महराज साब को इस बीस की डाल लेने पे 21 तोपों की सलामी चाहिए चुप चाप खाना खाओ वरना चलते फिरते नजर आओ ये सुनकर शेख साब वेटर को देखते रह गए उसी रात असलम गाओं के चना चाट वाले के सामने से गुजरा तो किरन को चना चाट के मज़े उड़ाते देखा वाह क्या बात है आज तो घजब की लग रही हो जाने मन तुम यहां भी आ गए इतने गुस्से से देखोगी तो प्यार हो जाएगा तेरे मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैन तेरे मस्त मस्त दो नैन उफ मेरी जान छोड़ने का क्या लोगे फिलहाल चाट ही खिला दो, बाकी लेना देना तो लगा ही रहेगा ओहो, ये मेरा डेबल है, उठो यहां से तुम क्या जहेज में लेकर आई थी प्यारी अरत तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने मेरी चाट कैसे खाई चमज से खाई रुक तुझे तो मैं बताती हूँ अरे अरे बाजी, मैं तो मजाग कर रहा था असलम को मार पड़ते देख, बहुत से लोग इकठे हो गए लड़की को छेड़ता है, मारो इसे सारी रात हॉस्पिटल में रहने के बाद, सुबा अपने दोस्त नवीद के साथ करता घर की तरफ चल पड़ा, कितनी बार समझाया था, मुफ्त खोरी छोड़ दे, अब आया मज़ा मुफ्त में खाने का मज़ा तुम क्या जानो शेहरी बाबू? हाँ, हाँ, नजर आ रहा है एक दिन असलम घर के सोफा पे बैठा टीवी देख रहा था, के ऐलान की आवाज आई हजरात, हजरात, एक दिलूरी एलान सुने, हमारे काउं में न, वो, वो खुल गई है वो ही जिसमें बैठ कर नहाते हैं, नहीं, नहीं, मेरा मतलब खाते हैं, वो खुल गया है जिसने कुछ खाना है, वो जाकर खा ले, एलान कटम हुआ इस बार ऐसा मुर्गा फसाऊंगा के सब देखते रह जाएंगे ये कहकर रेस्टोरेंट की तरफ चल पड़ा रेस्टोरेंट पे लोगों की भीड देखकर दिल ही दिल में अरे वा, ये रेस्टोरेंट तो मुर्गों से बड़ा पड़ा है कोई तकड़ा सा मुर्गा देखता हूँ रेस्टोरेंट में इदर उदर देखते हुए नजर लास टेबल पर बैठे शेक साब पे जा पड़ी अहां, आज का मुर्गा मिल गया ये कहकर शेक साब के टेबल पे जा पहुँचा चचा जान तुम, तुम यहां भी आ गए इतने में वेटर वहां आ खड़ा हुआ असलम शेक साब की प्लेट की तरफ देखते हुए बिर्यानी काफी मजे की लग रही है चचा जान वेटर, ये ज़रा बतीजे को इसकी सीड दिखाओ कम बखत मेरी ही बिर्यानी पे नजर लगाए खड़ा है असलम दिल ही दिल में कंजूस, एक बिर्यानी पे मर मिटा है अभी बताता हूँ इसे तो कहकर दूसरी टेबल पर जा बैठा जा खाएंगे सार? अरे वो ही, जो चच्चा जान खा रहे है दो प्लेट मेरे लिए भी ले आओ अभी लाया बस दो मिनट में कुछ ही देर में वेटर बिर्यानी की प्लेट ले आया ये ले सर, आपकी फुल साइज डबल प्लेट बिर्यानी कहकर मजे से सारी बिर्यानी खाई और काउंटर पे जा पहुँचा सर, ये आपका बिल अरे इसमें टिप तो तुमने एड़ी नहीं की इसमें दो सो रुपे टिप एड़ करके बिल वो लास सीट पे बैठे मेरे चचा को दे दो वो सारा बिल एक साथ देंगे चचा जान, मैं जाओ फिर हाँ हाँ, जाओ, जाओ सर, ये आपका बिल इतना ज्यादा मेरी तो सिर्फ एक ही पलेट थी हाँ हाँ, बाकी दो तुमारे बतीजे ने उड़ाई है शेक साब बतीजे का सुनकर चकरा गए कौन बतीजा, किसका बतीजा तुम्हारा बतीजा और किसका बतीजा बिल तो तुम्हें देना ही पड़ेगा बच्चू और दो सुर पै टिप के भी जो तुमारे बतीजे ने बिल में लिखवाए है अब ये टिप कहां से आ गई मैं कोई बिल नहीं देने वाला बिल तो तुम्हारे बड़े भी देंगे ये कहकर शेक साफ पर तूट पड़े ओए छोड़ो मुझे मुझे जाने दो तुम जानते नहीं मैं कौन हूँ ओ कोई बचाए मुझे ओ मुझे बचा हो